हेलो गाइस, कैसे? और आज की जो हमारी एसएमसी क्लास है उसमें हम सीखने वाले हैं कि Fair Value Gaps क्या होते हैं। इसके मल्टीपल नाम होते हैं जिसको लोग इम्बैलेंसेस भी कहते हैं, एफवीजीज भी कहते हैं, तो जो आपको ठीक लगे आप इसे वो कह सकते हैं। पर्पस सबका सेम है, ठीक है। आज की जो हमारी एसएमसी की क्लास में है हम ये सीखेंगे कि एफ वी जीज़ क्यों क्रिएट होते हैं मार्केट में, इसकी बेसिस के ऊपर कैसे ट्रेड हम करते हैं और इनका पर्पस क्या होता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास दो किस्म के एफ वी जीज़ यहाँ पर आ रहे हैं। ये हमारी सेल साइड की इम्बैलेंस है, ये हमारा बाय साइड का इम्बैलेंस है, ठीक है। मींस सेल साइड की तरफ आ रही है, ये एक बेयरिश ट्रेंड में हम हैं और एक यहाँ पे हम बुलिश ट्रेंड में। अब हम यहाँ पे समझ लेते हैं, दो तीन चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं यहाँ पे समझना। वो ये कि एफ वी जीज़ क्रिएट क्यों होते हैं। एफ वी जीज़ उस वक्त क्रिएट होते हैं जब मार्केट में कोई न्यूज़ हो या तो कोई सेशन ओपन हुआ हो। जस्ट लाइक सेशन के ऊपर हम आने वाली क्लासेस में ज़रूर कवर करेंगे कि हमारे पास मल्टीपल किस्म के जो सेशंस होते हैं, London, New York, Frankfurt, Asian session, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो उन सेशंस जब ओपन होते हैं उनके दरमियान मार्केट में बहुत ज़्यादा मोमेंटम आता है और जिसकी, जिसको देखते हुए मार्केट में बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस क्रिएट होता है, मार्केट तेज़ी से मूव करती है, चाहे वो बेरिश के अंदर हो चाहे वो बुलिश के अंदर हो। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इस वजह से हमारे बैलेंसेस, इम्बैलेंसेस जो हैं वो क्रिएट होते हैं। इसमें क्या होता है, जो इंस्टीट्यूशनल बैंकर्स होते हैं वो मार्केट को एक तेज़ मोमेंटम के साथ मूव कर देते हैं। अब वो जब तेज़ मोमेंटम के साथ मूव कर देते हैं तो जो रिटेल ट्रेडर्स होते हैं उनको बैठने का इसमें मौका नहीं मिलता, तो वहाँ पर हमारे इम्बैलेंसेस और एफ वी जीज़ क्रिएट हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जब एफ वी जी क्रिएट हो गई है तो वो वापसी आके उसको फिल नहीं करेगा। वो मस्ट होता है जहाँ पर Fair Value Gap हमारी बन गई है, जहाँ पर मार्केट ने इम्बैलेंस क्रिएट कर दिया है, तो आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो एक हफ्ते बाद, महीने बाद, एक साल के बाद मार्केट वहाँ पर बिल्कुल आएगी और मैं वहाँ पर अपनी एंट्री ले सकता हूँ कंफर्मेशन के बाद, ठीक है। हायर टाइम फ्रेम की इम्बैलेंसेस एफ वी जीज़ अलग होती हैं, लोअर टाइम फ्रेम की Fair Value Gaps अलग होती हैं, तो हम उन्हीं को आज यहाँ पर देखने वाले हैं, सही है। तो अब जैसे कि यहाँ पर हमारे पास सेल साइड के इम्बैलेंस है, सॉरी, अब यहाँ पर हमारे पास सेल साइड की इम्बैलेंस है। अब एफ वी जी जो होता है वो तीन कैंडल्स का कॉम्बिनेशन होता है। मैं बेरिश ट्रेंड में हूँ तो अभी मैं यहाँ पर आपसे बेरिश ट्रेंड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, तीन कैंडल्स का कॉम्बिनेशन होता है, तो जो हमारी फर्स्ट कैंडल होती है उसका लो और जो हमारी थर्ड कैंडल होती है उसका हाई, उसके दरमियान जो गैप बन रहा होता है उसको हम कहते हैं Fair Value Gap. इसको हम ड्रॉ इस तरह करते हैं कि जो हमारी फर्स्ट कैंडल होती है बेरिश ट्रेंड में उसका लो लेते हैं और जो हमारी थर्ड कैंडल होती है उसका हाई लेते हैं, ठीक है। ये हमारा Fair Value Gap बनता है, क्योंकि ये कैंडल में आप देखें, यहाँ पर मैं ज़रा जूम इन कर दूँ। अब ये वाली जो हमारी कैंडल है, अगर ये थोड़ा सा इसको मैं पीछे कर देता हूँ, अब ये हमारी कैंडल है, अगर ये यहाँ पर आ जाती ठीक है, और ये वाली कैंडल हमारी यहाँ पे क्लोज होती और उसके बाद ये वाली कैंडल यहाँ पे ड्रॉप होती है, फिर ये वाली कैंडल ऊपर जाती। तो यहाँ पर हमारा कोई भी Fair Value Gap नहीं होता। हमारा Fair Value Gap बनता ही उसी सूरत में है कि जब कैंडल में एक गैप रह जाए, जब पहली कैंडल और जो तीसरी कैंडल है वो आपस में क्लोजिंग ना दें सही तरीके से अपने आसपास, तो उसको हम कहते हैं Fair Value Gap. क्योंकि जो मिडल कैंडल होती है उसने जो है अपना एक गैप बना दिया है तीन कैंडल्स के दरमियान में। अगर ये कैंडल हमारी यहाँ पर होती, ठीक है, तो तब जो हमारा जो Fair Value Gap था वो यहाँ से इतना सा रह जाता, ठीक है। Fair Value Gap हमारा हर जगह पे कंसीडर किया जाता है, चाहे वो ज़रा सा हो चाहे वो एक बड़ा Fair Value Gap हो, ठीक है। ये चीज़ समझना बड़ी ज़रूरी है क्योंकि Fair Value Gap इस वजह से इंपॉर्टेंट है कि मार्केट आज नहीं तो कल उसको लाजमी फिल करती ही करती है, कुछ भी सिनेरियो हो जाए, ठीक है। तो हमारा Fair Value Gap यहाँ पर हो जाता। तो इस तरीके से मार्केट बेरिश ट्रेंड में हमारी आ जाती है तीन कैंडल्स का कॉम्बिनेशन। इसी को हम बुलिश में देख लेते हैं। मैं वापस इसकी सेटिंग रीसेट कर दूँ जी। अब हमारे पास एक बुलिश है, ये हमारे पास बाय साइड का इम्बैलेंस है, ठीक है, बाय साइड का इम्बैलेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट ने यहाँ पर इसका जो फर्स्ट कैंडल, ये भी तीन कैंडल का कॉम्बिनेशन होता है, जो फर्स्ट कैंडल, सेकंड कैंडल और ये थर्ड कैंडल। जो हमारी फर्स्ट कैंडल होती है उसका हाई हम लेंगे बुलिश सिनेरियो में, और जो थर्ड कैंडल होती है उसका लो हम लेंगे, सही है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट ने ये गैप हमारे पास क्रिएट करा है क्योंकि मार्केट क्लोज नहीं हुई यहाँ पर इसके करीब में और ना ही इसकी थर्ड कैंडल इसके करीब में, तो हमारे पास ये गैप बन गया। अगर ये मार्केट, ये फर्स्ट कैंडल यहाँ से ऊपर चली जाती और ये जो थर्ड कैंडल है यहाँ पर आ जाती, तो हमारा यहाँ पर गैप ऑलरेडी फिल हो चुका होता। तो फिर हम यहाँ पर मार्केट को नहीं देखेंगे, फिर हम नेक्स्ट मूव ऑन कर जाएंगे कि अब हमारा नेक्स्ट गैप किधर बन रहा है, मार्केट किधर क्रिएट कर रही है। तो ये हमारी Fair Value Gaps होते हैं जिसको हम लाजमी देखते हैं। जब आहिस्ता आहिस्ता आप लोग ट्रेड करेंगे, बैक टेस्ट करेंगे, आप लोग समझ आ जाएगा कि ऑर्डर ब्लॉक इतना ज़रूरी नहीं होता। ये मैं बहुत एक इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूँ, ऑर्डर ब्लॉक इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं होता, आपके Fair Value Gaps की बेसिस के ऊपर ही आप एंट्री एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है। ये हम आने वाले चीज़ें आने वाले दिनों में सीखेंगे ये चीज़ भी, जब आप बैक टेस्ट करेंगे तब भी आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो क्या मैंने बताया कि जो Fair Value Gap होता है वो तीन कैंडल्स का कॉम्बिनेशन होता है। बेरिश ट्रेंड में फर्स्ट कैंडल का लो और जो थर्ड कैंडल है उसका हाई, और बुलिश सिनेरियो में फर्स्ट कैंडल का हाई और थर्ड कैंडल का लो। तो ये हमारे पास होता है। अब इसको हम लाइव एग्जाम्पल में ज़रा समझ लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने मल्टीपल जो है Fair Value Gaps already draw करके रखे हुए हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक गोल्ड का चार्ट है। अब यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर एक मार्केट ने हमारे पास Fair Value Gap बनाया, ये वाली कैंडल का लो, क्योंकि अब एक सेल साइड में हम देख रहे हैं, बेरिश ट्रेंड में है, ये वाली कैंडल का लो, सही है, और ये वाली जो कैंडल है थर्ड कैंडल, इसका हाई और इस कैंडल का लो, इसके दरमियान आप देखते हैं, ये देखिए इस कैंडल ने यहाँ पे क्लोजिंग नहीं दी इसके करीब, ना ही ये कैंडल ने, मैं यहाँ से ब्रश ले लूँ, ये देखिए ये कैंडल ना यहाँ पे करीब आई ना इसके करीब आई, तब हम कंसीडर करते कि यहाँ पर हमारे पास Fair Value Gap फिल हो चुका है, बट ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गैप और ये गैप हमारे पास बना है, तो यहाँ पर हमने इसको लगा दिया, ये Fair Value Gap है। अब मार्केट ने किया क्या, मार्केट यहाँ पर आई कुछ टाइम के बाद वापसी, ये हमारे पास Fair Value Gap क्रिएट हुआ था फ्राइडे ट्वेंटी फोर्थ को, और दो दिन के बाद जब मार्केट ने सैटरडे संडे ऑफ के बाद जब मार्केट खुली है मंडे को, तो मार्केट यहाँ पर अगेन आई है, इस Fair Value Gap को फिल करा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ऑर्डर ब्लॉक था, मार्केट यहाँ पर नहीं आई, हमारे Fair Value Gap पर मार्केट ने फिल करा। ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें होती हैं, जब आप आहिस्ता आहिस्ता इनको ट्रेड करते हैं, बैक टेस्ट करते हैं, तो आपको ये सीखने को मिलती हैं। तो जब ये मार्केट Fair Value Gap पर आए, मार्केट ने यहाँ से हमें रिएक्शन दिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट कितना हमारे पास डाउन आई है। इसी तरीके से यहाँ पर आप हमारे पास एक और सेल साइड इम्बैलेंस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फर्स्ट कैंडल का लो और ये थर्ड कैंडल का हाई, इसके दरमियान जो मिडल था ये हमारे पास Fair Value Gap बना। मार्केट अगेन यहाँ पर आई है, मार्केट ने यहाँ से रिएक्ट करा है इस Fair Value Gap से। ठीक है, हमारे पास मल्टीपल Fair Value Gaps हैं जो रोज़ाना बहुत सारे बनते हैं और हमें सिर्फ उनको समझना होता है कि कौन सा Fair Value Gap हमारे पास बना है, उससे मार्केट रिएक्ट करेगी और कौन से वाले से रिएक्ट नहीं करेगी। ठीक है, इसी तरीके से एक हमारे पास यहाँ पर बना है, अभी हमारे पास बाय साइड का इम्बैलेंस बना है, मतलब ये एक बुलिश ट्रेंड के अंदर हमारे पास Fair Value Gap बना है, जिसमें हमारी जो फर्स्ट कैंडल है, एक चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे ज़रूरी नहीं कैंडल येलो बनी है, ये एक रेड हमारे पास कैंडल बनी है जो कि एक बेरिश कैंडल है और ये हमारे पास बुलिश कैंडल है। तो ज़रूरी नहीं है कि ये वाली जो फर्स्ट कैंडल है ये बुलिश हो, कैंडल का कलर कुछ भी होता है उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो हमारी जो ये फर्स्ट कैंडल है इसका हाई और ये थर्ड कैंडल है इसका लो, यहाँ पर इधर इस जगह पे लो, तो मार्केट ऊपर गई है, मार्केट सेम डे के अंदर नीचे आई है, इस Fair Value Gap से मार्केट ने रिएक्ट करा है और मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर गई है। इसी तरीके से एक हमारे पास यहाँ पर एक बेरिश ट्रेंड के अंदर सेल साइड का इम्बैलेंस है, मार्केट जो फर्स्ट कैंडल है इसका लो और ये जो थर्ड कैंडल है इसका हाई, मार्केट ने यहाँ पर हमारे पास एक गैप बनाया, मार्केट ने यहाँ से रिएक्ट करा और अगेन इंस्टेंट मार्केट यहाँ से ड्रॉप हो गई। सेम सिनेरियो हेयर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर मैंने आपको बताया वो मैटर नहीं करता, ये एक बुलिश कैंडल थी, ये बेरिश कैंडल थी और ये अगेन बेरिश कैंडल थी। इसके दरमियान हमारे पास गैप क्रिएट हुआ, मार्केट ने स्लाइटली यहाँ से रिएक्ट करा। अब यहाँ पर एक चीज़ समझने की, मार्केट ने यहाँ से रिएक्ट कर दिया तो इट डजेंट मीन कि मार्केट यहाँ से वापसी नहीं आएगी। मार्केट ने सिर्फ हमारे पास इस जगह से रिएक्ट करा है, बट अभी हमारे पास हमारा जो गैप है पहले यहाँ था, अब ये थोड़ा और हमारे पास कम हो गया, मिनिमाइज हो गया, अब यहाँ पर हो गया। मार्केट यहाँ पर वापसी अगेन आएगी। ठीक है, मार्केट यहाँ पर आई, स्लाइटली सा रिएक्ट करा, फिर अगेन ऊपर चली गई। ठीक है, अब हमारे पास यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मल्टीपल अभी तक हमारे पास Fair Value Gaps मौजूद हैं। ये एक हमारा लाइव चार्ट ही है जो कि आज मार्केट क्लोज है। तो मार्केट का अब मुझे पता है कि जब मार्केट कल को यहाँ पर आएगी तो इन वाले Fair Value Gaps जो अभी तक हमारे पास टैप नहीं हुए हैं, मार्केट यहाँ से आके रिएक्शन देगी और फिर मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकती है। तो ये Fair Value Gap और इम्बैलेंसेस का कॉन्सेप्ट होता है। जब मार्केट में एक तेज़ मोमेंटम होता है, चाहे वो सेशंस के दरमियान हो चाहे वो न्यूज़ के दरमियान हो, तब इंस्टीट्यूशनल बैंकर जो है तेज़ी से मार्केट को मूव कर देते हैं। ये देखें, जब मार्केट यहाँ पे तेज़ी से मूव हो जाती है तो रिटेल ट्रेडर्स कब बैठते हैं, जब उसके रिएक्शन पे बैठते हैं। जब मार्केट अगेन यहाँ पर जाती है तब हमें पता है कि मैं यहाँ से अपनी एंट्री ले सकता हूँ और फिर मैं अगेन उस राइड के अंदर शामिल हो सकता हूँ। ठीक है, मल्टीपल आप यहाँ पे जितने भी एफ देख सकते हैं सब इम्बैलेंस के साथ मार्केट ने तेज़ मोमेंटम किया, फिर अगेन जब वहाँ गई वहाँ से एंट्री ली और वहाँ से मैंने अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट करा। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट होता है Fair Value Gap का, इम्बैलेंसेस का, जो भी आप इसको कहना चाहें। तो आज की हमारी एसएमसी क्लास में यही हमारा टॉपिक था। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम सीखेंगे मज़ेदार टॉपिक को। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।